Hey guys, welcome you all once again. So आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Pulse Width Modulation के बारे में। सो, ये हम लोगों की एक टेक्निक है जिसमें हम लोग डिजिटल इलेक्ट्रिकल सिग्नल की एवरेज पावर को रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं। और ये एवरेज पावर को रिड्यूस करने के लिए बेसिकली हम लोगों को अपनी जो पल्स है उनकी चॉपिंग करनी होती है। नेक्स्ट हम लोगों को वोल्टेज और करंट की एवरेज वैल्यू को कंट्रोल करना है, तो उसके लिए बेसिकली हम लोगों को एक स्विच लगाना पड़ेगा सप्लाई और लोड के बीच में, और इस स्विच को हम लोग बेसिकली बहुत फास्ट रेट से ऑन और ऑफ करेंगे। और हम लोगों की जो एवरेज वैल्यू होगी वो बेसिकली डिपेंड करेगी आपके ऑन और ऑफ टाइम के ऊपर। यहां पर जितनी ज्यादा देर के लिए आप लोगों का स्विच ऑन रहेगा उतना ही ज्यादा पावर हम लोगों के लोड को डिलीवर हो पाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों के दो केसेस हैं। यहां पर ये बेसिकली आप लोगों का पल्स का टाइम ड्यूरेशन है। अगर आप लोगों की पल्स हमेशा के लिए ऑन रहेगी तो उस कंडीशन में हम लोगों के लोड को मैक्सिमम पावर डिलीवर होगी। और सेकेंड केस में अगर आप लोगों का जो पल्स है वो एक छोटे से टाइम ड्यूरेशन के लिए ऑफ रहता है, फिर अगेन ऑन होता है, फिर ऑफ होता है, तो इस केस में हम लोगों के लोड को थोड़ा सा कम पावर डिलीवर हो पाएगी। ये कितनी पावर डिलीवर होगी ये बेसिकली डिपेंड करता है हम लोगों के ड्यूटी साइकिल पे। तो नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं ड्यूटी साइकिल होती क्या है। सो ड्यूटी साइकिल देखिए बेसिकली है क्या, ये हम लोगों के पल्स के ऑन टाइम और टोटल टाइम के बीच का रेशियो है। और जो टोटल टाइम हम लोगों का होता है वो होता है on time plus off time. तो इसके हिसाब से हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है उसका फॉर्मूला बनेगा on time divided by on time plus off time. Next हम लोग ड्यूटी साइकिल के कंसेप्ट को अपने इन ग्राफ्स के हेल्प से समझ लेते हैं। यहां पर ये हम लोगों के पल्स का टोटल टाइम ड्यूरेशन है और सपोज ये हम लोगों का है वन मिली सेकेंड, ओके। और हम लोगों का ये जो पल्स है इसका एम्पलीट्यूड यहां पर फाइव वोल्ट है। अगर आप लोगों की पल्स हमेशा के लिए ऑन रहेंगी तो इस केस में आप लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो आएगा हंड्रेड परसेंट और इस केस में आप लोगों को जो आउटपुट है वो मिलेगा फाइव Voltz. नेक्स्ट केस में अगर आप ड्यूटी साइकिल सेवेंटी फाइव परसेंट लेते हैं, मतलब कि आप जो पल्स है उसको पॉइंट सेवन फाइव मिली सेकेंड्स के लिए ऑन रखते हैं और पॉइंट टू फाइव मिली सेकेंड्स के लिए ऑफ रखते हैं, तो उस केस में हम लोगों को जो आउटपुट मिलेगा वो सेवेंटी फाइव परसेंट होगा आप लोगों के पल्स के एम्पलीट्यूड से। सो, यहाँ पर हम लोगों का पल्स जो है उसका एम्पलीट्यूड है फाइव Voltz, तो इसका आउटपुट बेसिकली यहाँ पर होगा थ्री पॉइंट सेवन फाइव वोल्ट, जो कि आप लोगों का सेवेंटी फाइव परसेंट है। सिमिलरली अगर आप ड्यूटी साइकिल फिफ्टी परसेंट लेते हैं तो इस केस में आप लोगों का जो पल्स है वो पॉइंट फाइव मिली सेकेंड्स के लिए ऑन रहेगा और पॉइंट फाइव मिली सेकेंड्स के लिए ऑफ रहेगा। तो इस केस में आप लोगों को यहां पर आउटपुट मिलेगा टू 2.5 वोल्ट, जो कि आपका 50 परसेंट है 5 वोल्ट के। सिमिलरली अगर आप ड्यूटी साइकिल 25 परसेंट लेते हैं तो उस केस में आप लोगों को यहाँ पर 1.25 आउटपुट मिलेगा, और अगर आप जीरो ड्यूटी साइकिल लेंगे तो इस केस में आप लोगों को जीरो वोल्ट मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर जो पल्स है वो हमेशा के लिए ऑफ रहेगी। सो Pulse Width Modulation को हम लोग एक ऐसी प्रोसेस बोल सकते हैं जिसमें हम लोग पल्स के ऑन टाइम और ऑफ टाइम को चेंज करते हैं, और इस टाइम के अकॉर्डिंगली ही हम लोगों की जो वेव फॉर्म है उसकी एवरेज वैल्यू डिफाइन हो पाती है। अब जिस भी पल्स को आप लोग यहाँ पर मॉड्यूलेट करवाने वाले हैं उसकी फ्रीक्वेंसी इतनी हाई होनी चाहिए कि आप लोगों का जो आउटपुट है या फिर जो आपका लोड है उस पर कोई भी इफेक्ट ना पड़े। मतलब कि मॉड्यूलेशन के बाद जो भी रिजल्टेंट वेवफॉर्म आपको मिलेगी वो हम लोगों के लोड के लिए स्मूथ होनी चाहिए। अब इस चीज को हम लोग समझते हैं यहाँ पर एग्जांपल से। सपोज हम लोगों के पास एक मोटर है जो कि 5 Voltz पे ऑपरेट होती है और 5 Voltz पे इसकी स्पीड सपोज करते हैं वो होती है 100 आरपीएम, ओके। और सपोज इस मोटर को हम लोग एक Microcontroller से रन कर रहे हैं, तो Microcontroller यहाँ से आपको 5 वोल्ट देगा। अब जिस समय ये 5 वोल्ट देगा उस समय आप लोगों की मोटर की जो स्पीड होगी वो 100 आरपीएम होगी। Now suppose हम लोगों को इसकी स्पीड 50 आरपीएम करनी है, तो उस केस में हम लोगों को यहाँ पर बेसिकली 2.5 वोल्ट देना पड़ेगा। तो ये चीज़ आप लोगों के डायरेक्टली Microcontroller से पॉसिबल नहीं है, क्योंकि Microcontroller डिस्क्रीट सिग्नल्स यहाँ पर प्रोवाइड करता है। तो इस केस में हम लोगों को यहाँ पर Pulse Width Modulation यूज करना पड़ेगा, और ये जो पल्स हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे इसकी फ्रीक्वेंसी काफी हाई होनी चाहिए। कितनी हाई होनी चाहिए वो हम लोग आगे देखेंगे, बट फिलहाल अगर ये फ्रीक्वेंसी आपकी लो हुई तो उस केस में देखिए होगा क्या। सपोज हम लोगों ने ये जो मोटर है इसको 5 सेकेंड्स के लिए ऑन किया और 5 सेकेंड्स के लिए ऑफ कर दिया। अब इसके हिसाब से हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो तो 50% आ गया, तो इस हिसाब से हम लोगों की जो मोटर है वो 2.5 Voltz पे ऑपरेट होनी चाहिए, बट ऐसा नहीं होगा क्योंकि आप लोग यहाँ पर जो ऑफ टाइम इसका रख रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा रख रहे हैं। तो इस केस में जो हम लोगों की मोटर है वो एकदम बीच में ही स्टॉप हो जाएगी, और ये चीज़ बेसिकली होती है आप लोगों के इनर्शिया की वजह से। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान देनी है कि जो भी फ्रीक्वेंसी आप यूज़ करेंगे वो हाई होनी चाहिए। तो बेसिकली ये जो फ्रीक्वेंसी है वो डिपेंड करती है आप लोगों के टाइप ऑफ लोड और एप्लीकेशन पे।
तो देख सकते हैं आप लोग, अगर लैंप डिमर आपको यूज करना है तो उस केस में आप लोगों का जो पल्स है उसकी फ्रीक्वेंसी 120 हर्ट्ज होनी चाहिए। वहीं अगर आप बात करते हैं मोटर की, तो उस केस में आप लोगों की जो फ्रीक्वेंसी है वो फ्यू किलो हर्ट्ज से टेंस ऑफ किलो हर्ट्ज के बीच में हो सकती है, मतलब कि वन हर्ट्ज से आपकी 99 हर्ट्ज के बीच में ये फ्रीक्वेंसी हो सकती है। वहीं अगर आप ऑडियो एम्पलीफायर्स की बात करें तो उस केस में आप लोगों की ये जो फ्रीक्वेंसी है वो हंड्रेड्स ऑफ हर्ट्ज में हो सकती है, मतलब कि 10 हर्ट्ज से लेके आपके 999 हर्ट्ज के बीच में ये हो सकती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें एप्लीकेशंस की, तो टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में इसका काफ़ी यूज़ होता है। एनकोडिंग के लिए बेसिकली इसको यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आपके जो स्मार्ट लाइटिंग सिस्टम्स होते हैं वहां पर भी जो ब्राइटनेस आप कंट्रोल करते हैं उसके लिए आपका Pulse Width Modulation यूज होता है। और अगर डीसी मोटर्स की स्पीड आपको कंट्रोल करनी है तो वहां पर भी आपको इसको यूज करना पड़ेगा। सर्वो मोटर्स को कंट्रोल करने के लिए हम इसको यूज करते हैं और ऑडियो एम्पलीफिकेशन और ऑडियो इफेक्ट्स में इसका काफ़ी यूज होता है। नेक्स्ट यहाँ पर बहुत सारे आप लोगों के जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, जैसे कि आपका कंप्यूटर मदरबोर्ड है और आपके जो माइक्रो इन्वर्टर्स हैं, उसमें काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें लगी होती हैं जिनको कंट्रोल करने के लिए हम लोग Pulse Width Modulation को यूज़ करते हैं। ओके, सो ये हम लोगों का एक एनिमेशन है और यहाँ पर ये बेसिकली टाइम ड्यूरेशन है हम लोगों के पल्स का, और यहाँ पर हम अपने पल्स के ऑन टाइम और ऑफ टाइम को वेरी कर रहे हैं। तो जिस समय आप लोगों का ड्यूटी साइकिल 95% है, मतलब कि आपका जो ऑन टाइम है वो मैक्सिमम है, उस केस में आप लोगों की ये जो लाइट है इसकी इंटेंसिटी एकदम हाई होगी, मतलब कि एकदम ब्राइट आप लोगों को ये दिखेगा। और जैसे जैसे आप लोग ड्यूटी साइकिल कम करेंगे, मतलब कि आपका जो ऑफ टाइम है वो मैक्सिमम होगा, उस केस में आप लोगों की यहाँ पर जो इंटेंसिटी है वो एकदम फेड होगी। सो, आज के लिए इतना ही। I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Timer जीरो की हेल्प से Pulse Width Modulation को इंप्लीमेंट करके देखेंगे। सो, बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने फ्रेंड लोगों के साथ आप लोग जरूर से शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।